हेलो एब्रीवन वेलकम तो माई चैनल ट्टर अभी सो आज के हम इस वीडियो में डिसकस करने जा रहे हैं mathematics के कुछ important question जिनके chances है paper में आने के सुमार जो first question है वो first question है unit force है question है apply method of variation of parameter और यह हमारा question की मिन है d square y upon dx square plus 2 dy upon dx plus 2y is equal to 1 e power x 10x and इसमें हमें लगाना है method of variation of parameter और यह question है unit force का तो अगर यह question मेंस कि इसका जो process है अगर हमें समझ में आ जाता है तो हम variation of parameter के किसी भी question को बहुत एजली कर सकते हैं क्योंकि इस question को करने में जो method use होगा and जो formulas use होंगे वो अगर हमें ढंक सी हो गया तो हम parameter के कोई question कर सकते हैं इसमें पहले cf find करना होता है उसमें हम क्या करते हैं यह equation होता है इसको हम zero put करते हैं फिर उसका हम cf find होता है फिर हम इस पे variational parameter के formula लगाते हैं और इसकी basis पे फिर हम इसके answer find करते हैं तो तो मैंना second question है second question है solve x square d square y upon dx square minus 3x divided by dx plus 5y is equal to sign and sign के साथ जो angle दिया है वो है log x log यहां पर ln x है तो इस question यह question भी unit 4 का है and this question हमें solve करना है means कि हम पहले इसका cf find करेंगे cf find करेंगे cf में क्या है हम इस वाले term को equal to zero put करते हैं वहां से roots find करते हैं and with the help of root हम इसका cf find करते हैं then हम इस question के help से इसके pi find करेंगे फिर जब हम उन दोनों को add करते हैं तो हमारा cf and pi को जब हम add करेंगे तो हमारा जो answer होता है वो एक proper solution आता है अब हमें पदा कसी चलेगा कि इस question को हमें unit 4 का ही question है इसमें cf and pi ही find करना है तो यहां पर क्या है सबसे पहले तो यह जो यह d square away upon dx square यह second degree का है तो second degree का है तो यह तो यह unit 4 का question होगा यह फिर unit 3 में भी एक होता है है like p type solvable for x solvable for y उसका भी question हो सकता है अब next देखना हमें यहां पर क्या है x square है यहां पर x है तो यहां पर क्या है कि अब d square upon dx square के साथ यहां पर x square है और यहां पर divide upon dx के साथ x है और plus 5 यह constant हो गया तो यहां पर हम इसका root find कर सकते हैं तो हम इसमें cf and pi लगाएंगे अगर इसको हम solvable for y से करें क्योंकि यहां पर एक y term है तो हम इसको नहीं कर सकते क्योंकि यहां पर sin lnx है और इसका अगर हम differentiation करेंगे या फिर integration का process करेंगे तो यह तो फ़रा सा complex हो जाएगा तो इसलिए हम इससे unit 3 के किसी भी formula assessment नहीं करेंगे और इसमें हम unit 4 apply करेंगे और unit 4 में भी हम पहले cf find करेंगे then हम pi find करेंगे ना जबना next question है अब इन दोनों question अगर हम यह दोनों question कर लेते हैं यह दोनों question कर लेते हैं तो माल लीजिए कि आपका जो 50% वो unit 4 complete हो चुका है unit 4 50% इन दोनों question की help नहीं complete हो जाएगा next question है यह next question है मारा unit 1 से इसमें क्या evaluate हमें यहां पर limits दे रहे हैं 0 to power infinity lower limit 0 upper limit infinity again lower limit 0 upper limit infinity and e की power minus x square plus y square d y dx changing into polar coordinates Honors polar coordinates और पोलर कोडिनेट चैनल में x is equal to r cos theta and y is equal to r sin theta यह होते हैं हमारे polar coordinates तो हमें स्कोशन को solve कर ना है and solve करना कैसे है इसमें हमें x of y को change करेंगे polar coordinates में then हम स्कोशन को solve करेंगे तो अगर हम इन दोरों को polar coordinates में change करेंग तो इनके limit भी कुछ change स्थाएगा से रेप्लेस करते हैं फिर जाके इस वां को को स्वाल करेंगे तो यह कोशन यूने च्वाइट वन का और यह विद्वेट तू माल या फिर फाइब माट में आ सकते हैं है नेक्स्ट अमारा need find differential equation sorry यहां पर यह exact equation यह differential है यह यह हुँगा define exact differential equation यह हो गया exact differential equation हमें अब define करना तो इसमें हम पहले तो इसका definition लिखेंगा exact इसका एक प्रूफ होता है कि जो एक जैक रिफरेंशियोशन है तो इस कुशन को में कैसे अगर वो कोई दे रखाया प्रूफ की दिया इसमें हम लेते हैं कि d y x dy 2y plus ydx is equal to 0 करते हैं तो वह कैसे आता है उसका पूरा प्रोसेस है पूरा पूरा प्रूफ है वह में एक प्रूफ है वह हमें कोश्यों के साथ जरूर करना यह तब ही जाके मारा कोशन होगा और यह कोश्यंण भी टू-र्रइ फू-र्ण में यह जो कोंड़ dal कि आप एता है नेक्टेमारा क्लेयरट उसका डेपिनिशन लिए करना है कि पहले हम इसका आप इसका इसका भी एक पूफ होता है उस पूफ होता है उस पूफ को भी एक स्पेंड करेंगे तब जाकर क्यूफ कंप्लीट होगा तो यह दोनों हो गया यह यूनिट 3 से कोशन है यह दोनों यूनिट 4 का था एंड यह कोशन हो गया यूनिट 1 का ना नेक्स्ट कोशन अगें यह यूनिट 1 का है इसमें क्या लिमिट दे रखे हैं हमें 02a, 02x, 02x यह दो जो जो इंटिग्रेट करना है वह एक पाओर x प्लस y प्लस z d z d y d x अगर इस कोशन को हम कर लेते हैं तो यह यूनिट 1 का इसको यूनिट 1 में जो इंटिकेशनल कोशन होंगे डेवल इंटिकेशन और ट्रिपल इंटिकेशन तो अगर यह कोशन हो जाता है तो आप मान क्कुसें कोशन है वो है che अजिए प्लैनव स्टीपल म कुछ इफ आय। N यू इस एक प्लस करण जी फ्ली एक प्लस कर ली बन उन當 कली सेट का ह माल इसकुल तो माइनस 9 x plus y plus z की पावर माइनस 2 अब इस question को यह question हो गया हमार unit 1 का unit 1 का differential part है उससे question हो गया अब इस question को हम कैसे solve करते हैं कि हम यूगिवन है हमें find क्या करना है यह हमें प्रूफ करना है दिया हूए इसमें show करना है कि इसके equal होना चाहिए तो हमें यह find इसको प्रूफ करना है कि यह अगर इसके equal हो गया तो मारा answer सही है तो हम सब से पहले क्या find करेंगे यहां पर हमें curly you given है and हमें यहां curly upon curly x पूचा है तो हम पहले हम पर curly upon curly x find कर लेंगे then curly upon curly y find करेंगे then z find करेंगे उसके बाद जाकर हम इस question में apply करेंगे यह define करके आएगा तब जाके हमारा इसकांसर आएगा और यह जो question है यह हमारा unit 1 से है यह question भी 2 marks में या फ़र 5 marks में आ सकता है next question हमारा यह भी हो गया हमारा unit 1 से ही integration portion से question है find the area of the region bounded between the curve y is equal to e की power x and the line x is equal to 0 and x is equal to ln 2 अब इस question में क्या है यह हमारा integration portion से है तो इस question में diagram most important है इसका diagram पना अगर इसका diagram आपका correctly बन गया है तो आप question को भी बहुत इजली solve कर सकते हैं और इसमें जो हमें area find करना है तो हमें यहां पर e x का graph बनाने आना चाहिए then log का भी graph बनाने आना चाहिए कि हम कैसे log का graph draw करेंगे फिर उसके area under जो इसका reason है वो find करेंगे तो यह question भी two marks में आ सकता है या फिर five में भी आ सकता है जिसका diagram most important है अगर आपका diagram correct है तो आपको one or two marks or diagram के मिल जाएंगे ना जबना next question है यह again unit 1 से है यह question कहा है that temperature T at any point x y z is equal to 400 x y z square यह question हमारा है maximum minimum topics है find the highest temperature on the surface of unit sphere x square plus y square plus z square is equal to 1 अब इसमें क्या करते हैं यहां पर हमें एक equation given है और हमें square के surface पर हमें temperature temperature find करना highest temperature तो यह question solve होगा maximum minimum से अब maximum minimum में हम क्या करते हैं कि पहले की question बनाते हैं यहां पर यहां से हम z square की value निकालेंगे यह z square की value यहां से find करेंगे फिर जड़े इस z square की value का मिया पूट कर देंगे देन जाके हमारे equation बन जाएगा फिर इस equation को में differentiate करना है और वहां से हम उसके root find करते हैं और फिर x y z के हम पर root find करेंगे फिर हम एक formula होता है a c minus b square फिर इसमें पूट करके and then इसका highest temperature का वहां find करेंगे और यह question भी unit 1 से है और यह question 2 marks या फिर 5 marks में आता ही आता है so guys यह थे कुछ important questions mathematics के I hope कि आपको इस वीडियो से help मिला होगा अगर आपको वीडियो पसाइब तो प्लीज वीडियो को like करें शेयर करें चैनल को subscribe करें thanks for watching the video